सो गाइज मैं आप आपको ना एक वार्डरोब एरिया दिखा रहा हूँ। ये एक walk in wardrobe है, हमने इस घर में बनाई है। तो ये अपने आप में एक रूम साइज़ है। तो आप देख सकते हो कि जैसे इस रूम का size about 15 by 12, 15 feet by 12 feet का ये टिपिकल साइज़ है और इसके अंदर हम एक पूरा walk in wardrobe बना रहे हैं। तो सबसे पहला तरीका बताता हूँ walk in wardrobe का कि आपको ना उसके पीछे टाइल ज़रूर लगानी है। तो यहाँ पर हमने commercial tile 8 inches by 12 inches की लगाई है। इसके ऊपर अभी ग्राउटिंग का काम होना बाकी है। तो ये इसलिए लगाई है कि इसके दोनों तरफ ना एक तरफ बाथरूम है और दूसरी तरफ एक प्लम्बिंग शाफ्ट है बिल्डर की, तो कल को पानी से प्रॉब्लम ना हो जाए। और एक हाई एंड walk in wardrobe हम बना रहे हैं, तो मैंने सोचा कि यहाँ पर ना टाइल भी लगा लेते हैं। तो आपको ये टिप दे रहा हूँ कि जब भी कोई हाई एंड वार्डरोब या आप हाई एंड एरिया, एक हाई एंड घर डिज़ाइन कर रहे हो जहाँ बजट का कोई इशू ना हो, तो वहाँ पर आप अपने वार्डरोब के पीछे टाइल भी लगा सकते हैं। ये एक बहुत पुराना तरीका है, आज से 10 साल पहले ये होता था, पर अब रिसेंटली नए materials, fibre sheets, PVC sheets की वजह से ये अवॉइड होने लगा। हम लोग अपने घर में क्या करते हैं, जब भी कोई अच्छा घर बनाते हैं तो टाइल भी लगाते हैं, इसके ऊपर फाइबर की शीट भी लगाएंगे और इन दोनों के बीच में एक गैप भी बनाएंगे। तो इस तरीके से अपनी एक पूरी वार्डरोब को, walk in wardrobe को आप प्रोटेक्ट कर सकते हैं from dust, from moisture, from water, from termite. तो ये बहुत सारी चीज़ों के साथ आपको ये फ़ायदा देता है लॉन्गर टर्म के लिए।